हेलो दोस्तों, welcome to our channel learn for job. Friends, राष्ट्रपति चुनाव के बाद अब भारत के उपराष्ट्रपति, जो देश में दूसरा सर्वोच्च संवैधानिक पद है, इस पद के लिए चुनाव होने वाले हैं। आपको बता दें कि मौजूदा उपराष्ट्रपति एम वेंकैया नायडू का कार्यकाल 10 अगस्त को समाप्त होने वाला है और उपराष्ट्रपति चुनाव के ऑफिशियल अनाउंसमेंट में 19 जुलाई को उपराष्ट्रपति पद के नामांकन की आखिरी तारीख थी और अगले उपराष्ट्रपति पद के लिए चुनाव 6 अगस्त को होगा और उसी दिन मतगणना होगी। आप जानते होंगे कि उपराष्ट्रपति संसद के सदस्य और Rajya Sabha के सभापति भी होते हैं। यहाँ फ्रेंड्स आपकी जानकारी के लिए बता दूं कि राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति चुनाव में मुख्य अंतर क्या होता है। तो दोस्तों, राष्ट्रपति के चुनाव में सांसदों और विधानमंडलों के सदस्य वोट करते हैं। वहीं भारत के संविधान के आर्टिकल 66 के अनुसार उपराष्ट्रपति का चुनाव संसद के दोनों सदनों के सदस्यों से मिलकर बने निर्वाचक मंडल यानी इलेक्टोरल कॉलेज को ही वोटिंग का अधिकार होता है। इसके अलावा दोनों में एक और फर्क ये भी है कि राष्ट्रपति के चुनाव में किसी भी सदन के मनोनीत सदस्यों को वोटिंग का अधिकार नहीं होता है, जबकि उपराष्ट्रपति के चुनाव में Rajya Sabha और Lok Sabha के नॉमिनेटेड मेंबर्स यानी मनोनीत सदस्य भी वोट डाल सकते हैं। क्योंकि दोस्तों उपराष्ट्रपति के चुनाव में सभी निर्वाचक संसद के दोनों सदनों के सदस्य होते हैं, इसलिए प्रत्येक संसद सदस्य के वोट की वैल्यू सेम होती है एंड इस सिस्टम को सिंगल वोट ट्रांसफरेबल सिस्टम कहा जाता है। तो दोस्तों चुनाव आयोग के अनुसार 2022 में सोलहवें उपराष्ट्रपति चुनाव के लिए इलेक्टोरल कॉलेज में Rajya Sabha के 233 निर्वाचित सदस्य और 12 मनोनीत सदस्य और Lok Sabha के 543 निर्वाचन सदस्य शामिल हैं। तो इस प्रकार से उपराष्ट्रपति चुनाव में निर्वाचक मंडल में संसद के दोनों सदनों के कुल 788 मेंबर्स शामिल होते हैं। तो अभी तक तो मैं आपको सिर्फ वाइस प्रेसिडेंट के इलेक्शन प्रोसेस और वोटिंग डेट के बारे में बताई हूँ। इसे बताने के पीछे दोस्तों मेरा मकसद ये था कि देश में बहुत से राजनीतिक पार्टी समाज से अपराध खत्म करने और इस पर कड़े कानून बनाने का दावा करते हैं, लेकिन संसद में बैठे इन्हीं पार्टियों के कई नेताओं के खिलाफ गंभीर आपराधिक मामले हैं और इसके बावजूद उन्हें सांसद बनाकर सदन में बिठाया जाता है। दोस्तों चुनाव सुधार पर काम करने वाले संगठन एडीआर यानी एसोसिएशन फॉर डेमोक्रेटिक रिफॉर्म्स में जारी रिपोर्ट के मुताबिक संसद के अपर हाउस यानी कि Rajya Sabha में इकतीस फीसदी सांसदों के खिलाफ आपराधिक मामले दर्ज हैं। और जैसे कि अभी आपको मैंने बताया भी, उपराष्ट्रपति के चुनाव में दोनों सदनों के सदस्य शामिल होते हैं। तो आइए ऐसे इस वीडियो में हम जानते हैं कि सबसे ज्यादा किस पार्टी और कौन से राज्य से सांसद हैं जिनके खिलाफ आपराधिक मामले दर्ज हैं और सबसे ज्यादा करोड़पति सांसद कौन है। तो फ्रेंड्स वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपको मैं बता दूं कि मेरी वीडियो से जुड़ी अपडेट्स के लिए आप मेरे सोशल मीडिया हैंडल को ज्वाइन एंड फॉलो कर सकते हैं और अगर आपको ये वीडियो यूजफुल लगे तो आप इसे लाइक एंड शेयर जरूर कीजिएगा। So let's start the video. तो दोस्तों Rajya Sabha में इस समय एक सीट खाली है और कुछ समय पहले Rajya Sabha चुनाव हुए थे, उसमें 57 नए सांसद चुनकर आए।
एडीआर के मुताबिक Rajya Sabha के इकहत्तर सांसदों के खिलाफ आपराधिक मामले दर्ज हैं। इसमें से सैंतीस सांसदों के खिलाफ गंभीर आपराधिक मामले दर्ज हैं। आपको बता दूं कि हमला, हत्या, अपहरण, रेप, भ्रष्टाचार, पांच साल या उससे अधिक सजा वाले अपराध और गैर जमानती अपराधों को गंभीर अपराध की श्रेणी में रखा जाता है। तो फ्रेंड्स, एडीआर ने सदन के वर्तमान 233 में से 226 सदस्यों के द्वारा दिए गए एफिडेविट से मिली जानकारी के आधार पर जो रिपोर्ट तैयार की है, उस आधार पर दो Rajya Sabha सांसदों के खिलाफ आईपीसी की धारा 302 के तहत आरोप दर्ज किए गए। वहीं Rajya Sabha के चार सांसदों के खिलाफ आईपीसी की धारा 307 के तहत हत्या के प्रयास का मुकदमा दर्ज है। इसके अलावा दोस्तों, चार राज्य सांसदों के खिलाफ महिलाओं के ऊपर अत्याचार से संबंधित मामले दर्ज हैं। इनमें राजस्थान से कांग्रेस सांसद केसी वेणुगोपाल के ऊपर तो रेप का केस दर्ज है। आपकी जानकारी के लिए बता दूं कि Rajya Sabha में सबसे ज्यादा बीजेपी के 85 सांसद हैं। और यहाँ आपको मैं क्लियर कर दूं कि एडीआर की जारी रिपोर्ट और जो स्क्रीन पर आपको party wise MPs numbering show हो रही है, उनमें कुछ नंबरिंग अलग है, इसलिए आप कंफ्यूज नहीं होइएगा। मैं एडीआर से जो रिपोर्ट जारी की गई थी उसके अकॉर्डिंग बता रही हूँ। तो बीजेपी के 85 मेंबर्स, कांग्रेस के 31, तृणमूल कांग्रेस के 13, आम आदमी पार्टी और डीएमके के 10 मेंबर्स, वाईएसआर कांग्रेस और बीजू जनता दल के 9 मेंबर्स, टीआरएस के 7, आरजेडी के 6, जेडीयू के 5, सीपीआईएम के 5, एनसीपी के 4 और सपा के 3 मेंबर्स हैं। तो अगर पार्टी वाइज सांसद की बात करें जिनके खिलाफ आपराधिक मामले हैं, उनमें बीजेपी से 20 सांसद, कांग्रेस से 12, टीएमसी से 3, आरजेडी से 5, सीपीआईएम से 4 सांसद, आम आदमी पार्टी से 3, वाईएसआर कांग्रेस पार्टी से 3 सांसद और एनसीपी से 2 सांसद शामिल हैं जिनके खिलाफ आपराधिक मामले हैं। वहीं दोस्तों, पार्टी वाइज मेंबर्स जिनके खिलाफ गंभीर आपराधिक मामले हैं, उनमें बीजेपी के 9 सांसद हैं, कांग्रेस से 8, तृणमूल से 1, आरजेडी से 3, सीपीआईएम से 2, आम आदमी पार्टी से 1, वाईएसआर कांग्रेस से 3 सांसद और एनसीपी से 1 सांसद हैं जिनके खिलाफ गंभीर आपराधिक मामले हैं। दोस्तों, वही बात करें कि सबसे ज्यादा किस राज्य से सांसद हैं जिनके खिलाफ आपराधिक मामले दर्ज हैं, तो उत्तर प्रदेश राज्य से 7 सांसद हैं जिनके खिलाफ आपराधिक मामले दर्ज हैं, महाराष्ट्र से 13, तमिलनाडु के 6, पश्चिम बंगाल राज्य से 3, केरल के 6 मेंबर और बिहार के 10 सांसदों के खिलाफ आपराधिक मामले दर्ज हैं। दोस्तों, आपराधिक मामलों के अलावा Rajya Sabha सांसदों की संपत्ति भी काफी अधिक है। एडीआर से जारी रिपोर्ट के अनुसार Rajya Sabha के 86 सांसदों की संपत्ति 10 करोड़ रुपए या इससे अधिक है। आप यहाँ स्क्रीन पर भी देख सकते हैं। आप यहाँ देखिए, बीजेपी के 74, कांग्रेस के 29, तृणमूल कांग्रेस के 10, डीएमके के 9 और वाईएसआर कांग्रेस के 8 Rajya Sabha सांसदों की संपत्ति एक करोड़ रुपए से ज्यादा है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि तेलंगाना राष्ट्र समिति के डॉक्टर बांदी पार्था Rajya Sabha के सबसे अमीर सांसद हैं। उनकी संपत्ति आप यहाँ देखिए तिरपन सौ करोड़ रुपए से अधिक है। वहीं दूसरे नंबर पर वाईएसआर कांग्रेस के सांसद अल्लाह अयोध्या रामी रेड्डी हैं, जिनकी संपत्ति 2577 करोड़ रुपए से अधिक है। और तीसरे नंबर पर सपा सांसद जया बच्चन है, जिनकी संपत्ति 1001 करोड़ रुपए से अधिक है। तो यहाँ दोस्तों इन शॉर्ट में जानिए कि Rajya Sabha में 197 मेंबर्स करोड़पति हैं और Rajya Sabha सदस्यों की औसत संपत्ति 79.54 करोड़ रुपीस है। इसके अलावा आप जानिए इकहत्तर सदस्यों पर आपराधिक मामले दर्ज हैं, वहीं 37 मेंबर्स पर गंभीर आपराधिक मामले दर्ज हैं। तो दोस्तों आपने जाना कि कितने राज्यों और किस पार्टी से सबसे ज्यादा सांसदों पर क्रिमिनल केसेस हुए हैं। अब हम जानते हैं कि इस साल के उपराष्ट्रपति चुनाव के लिए दोनों पक्षों से कौन नामांकित हुए हैं। लेकिन इससे पहले आपको मैं बता दूं कि अगर आप Lok Sabha और Rajya Sabha के विपक्ष के लीडर्स के बारे में जानना चाहते हैं या अब तक के सभी Lok Sabha स्पीकर के बारे में जानकारी चाहिए तो आप ये तीनों वीडियो को यहाँ आई बटन या डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे लिंक पे क्लिक करके देख सकते हैं। तो दोस्तों नेशनल डेमोक्रेटिक अलायंस ने Jagdeep Dhankhar को अपना उपराष्ट्रपति पद का उम्मीदवार घोषित किया है। भाजपा नेता Jagdeep Dhankhar का जन्म 1951 में राजस्थान के झुंझुनू में हुआ था। और आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए कि ये वर्तमान में किस राज्य के राज्यपाल रहे थे। इससे पहले उन्होंने राजस्थान विधानसभा के सदस्य, संसद सदस्य और भारत सरकार में राज्य मंत्री के रूप में कार्य किया है। वहीं दोस्तों विपक्षी दलों ने कांग्रेस नेता Margaret Alva को अपना उम्मीदवार घोषित किया है। बेंगलुरु में जन्मी वह चार बार Rajya Sabha के लिए चुनी जा चुकी हैं और Lok Sabha चुनाव भी जीत चुकी हैं। इन्होंने केंद्रीय राज्य मंत्री के रूप में भी कार्य किया है और चार राज्यों जो कि है गोवा, गुजरात, राजस्थान और उत्तराखंड में राज्यपाल का पद संभाला है। तो 6 अगस्त तक हमें पता चल जाएगा कि हमारे देश के नए उपराष्ट्रपति कौन हैं। तो फ्रेंड्स इस वीडियो को मैं यहीं पर समाप्त करती हूँ। उम्मीद करती हूँ आपको ये जानकारी पसंद आई होगी। तो अगर आपको ये वीडियो यूजफुल लगी हो तो इस वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर कीजिएगा।
आपसे जो मैंने क्वेश्चन पूछा है उसका आंसर कमेंट बॉक्स में देना नहीं भूलिएगा।
अगर आप चैनल पर पहली बार आए तो हमारे इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।